Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for Competitive Examinations and I am Piyush. तो अभी आपका rrb ntpc का सेवन्थ जनवरी का शिफ्ट वन का एग्जाम कंडक्ट हो चुका है और यहाँ पर हम करने वाले हैं आपके 28 जीके के क्वेश्चंस, ठीक है, जो कि एग्जाम में आज पूछे गए थे। और ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके 100% जेन्युइन है एज ऑलवेज। और इसके साथ हम आंसर देखेंगे, एक्स्ट्रा डिटेल भी देखेंगे और इसकी आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी इस सेशन की। और इसके अलावा जो भी बातें मैं आपको इस क्वेश्चंस कराने के बाद बताऊंगा। अभी हम सीधा टू द पॉइंट बात करेंगे एनालिसिस में, आपको मैं क्वेश्चंस कराऊंगा, उनके आंसर्स बताता जाऊंगा, बड़े ध्यान से सुनना, ठीक है। चलो खैर, पीडीएफ वीडीएफ की इन्फॉर्मेशन मैं इसके ये सारे क्वेश्चंस कराने के बाद में दूंगा, ठीक है। चलो सबसे पहले यहाँ पर आता है आपका वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया गया, ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, कि वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है आपका सेवन्थ अप्रैल को एवरी ईयर। और कब से स्टार्ट हुआ इसके बारे में आपसे ये भी पूछा जा सकता है, तो 1948 से हम इसे मनाने लग रहे हैं, जब पहली आपकी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग हुई थी, हेल्थ मीटिंग। और इस बार का इसका जो थीम था, थीम भी आपसे पूछा जा सकता है, थीम क्या था, year for nurse and midwife, ये 2020 का थीम था, ठीक है, year for nurse and midwife, nurse and midwife, clear है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपका आया था कि ऐसे पहले फर्स्ट इंडियन साइंटिस्ट थे, ठीक है, फर्स्ट इंडियन साइंटिस्ट जिनको यहाँ पर नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है, साइंटिस्ट जिनको क्या मिला, नोबेल प्राइज मिला। तो ये कौन थे, ये थे अपने सीवी रमन, ठीक है, कौन थे, सीवी रमन थे। यहाँ पर क्वेश्चन ये भी आ सकता है कौन से ईयर में मिला इनको, इनको मिला 1930 में, क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, थर्ड नंबर का क्वेश्चन देख रहे होंगे। देखो यहाँ पर आपका पूछा गया कि जो काजीरंगा नेशनल पार्क है, कौन सा नेशनल पार्क आपका, काजीरंगा नेशनल पार्क, ये आपका कहाँ पर है, तो काजीरंगा नेशनल पार्क है आपका असम में, ठीक है। एक चीज और इसमें ध्यान रखना, ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि यहाँ पर ये क्यों फेमस है, तो ये है वन हॉर्न राइनोस के लिए। किसके लिए फेमस है, वन हॉर्न राइनोस के लिए ये आपका फेमस है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फोर्थ नंबर का क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। देखो फोर्थ आपका पूछा गया था कि जो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज करके एक बुक है, कौन सी है, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज करके एक बुक है, इसके ऑथर कौन है, तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के ऑथर हैं चार्ल्स डार्विन। आपको पता है इन्होंने जो है थ्योरी भी दी थी अपनी, चार्ल्स डार्विन, नाम ध्यान में रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले वाले पे आते हैं, फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखो। अच्छा मैं देखो फटाफट से सारे क्वेश्चंस कराता जा रहा हूँ, कोई दिक्कत परेशानी हो तो नीचे कमेंट करना। फिर आपका क्वेश्चन आया कि जो कुचिपुड़ी डांस है वो कहाँ का क्लासिकल डांस है, कौन से स्टेट का है, तो ये है आपका आंध्र प्रदेश का, ठीक है, किसका है, आंध्र प्रदेश का है। काफी बढ़िया क्वेश्चन है। आप देखो सिक्स्थ नंबर का क्वेश्चन, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन पूछा है इन्होंने। देखो इन्होंने क्वेश्चन पूछा आपका गांधी इरविन पैक्ट से रिलेटेड। किससे पूछा भाई, गांधी इरविन पैक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा, और इसमें ईयर नहीं पूछा, इन्होंने पूछा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट आउटकम थे गांधी इरविन पैक्ट के। तो फटाफट से देखना, नंबर एक तो ये था कि इसके अंतर्गत ये बोला गया कि आप जो आपका डिसओबीडियंस मूवमेंट चल रहा है, ठीक है, जो डिसओबीडियंस मूवमेंट चल रहा था उसे आप क्या कर देंगे, स्टॉप कर देंगे।
दूसरी बात आई, फिर गांधी जी ने कहा ठीक है हम तो स्टॉप कर देंगे, लेकिन आपका जो सॉल्ट टैक्स है उसको आप हटा दो, ठीक है। तो रिमूव करना पड़ा सॉल्ट टैक्स को। फिर तीस दूसरी कंडीशन जो गांधी जी ने रखी वो ये थी कि जो ऑर्डिनेंसेस लग रहे हैं कांग्रेस के ऊपर, जो ऑर्डिनेंसेस लग रहे हैं वो सारे के सारे ऑर्डिनेंस क्या करने पड़ेंगे, रिमूव करने पड़ेंगे। किसके ऊपर से भाई, कांग्रेस के ऊपर से। तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो ये था गांधी इरविन पैक्ट का। चौथा इंपॉर्टेंट पैक्ट, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि जो कांग्रेस थी उसको हर साल क्या करना पड़ेगा, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। ये ब्रिटिशर्स ने अपनी एक मांग रखी, ठीक है। तो इसके बाद से ही जो है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस को पार्टिसिपेट करना पड़ा, ठीक है। तो फिफ्थ पॉइंट एक और था इसमें, इसमें यह था कि जितने भी आपके सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के टाइम पे जितने भी लोगों को कैद में डाला गया है उन सभी लोगों को क्या किया जाए, बरी कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए, ठीक है। तो इनमें से कोई एक पॉइंट आपका होगा या फिर चार पांच पॉइंट होंगे, उनमें से एक आपको गलत बताना होगा, ऐसा कुछ क्वेश्चन आपका आया था, ठीक है। सारे के सारे पॉइंट मैंने बता दिए हैं। अच्छा, ईयर तो आप सबको पता ही होगा, ये आपका 1931 में हुआ था गांधी इरविन पैक्ट, क्लियर है कब हुआ था, 1931 में। फिर एक क्वेश्चन पूछा गया आपका कि 2022 के जो ओलंपिक गेम्स हैं, ओलंपिक गेम्स हैं वो कहाँ पर हुए, कहाँ पर होंगे, है ना, कहाँ पर कौन सी कंट्री इसको होस्ट करेगी। तो ये जो है आपके विंटर ओलंपिक गेम्स होने वाले हैं, कहाँ पर होंगे, चाइना में होंगे, चाइना के बीजिंग में, ठीक है। कहाँ होंगे, चाइना के बीजिंग में होंगे। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, एट्थ नंबर का क्वेश्चन देखो भाई, यहाँ पर आपका पूछा गया कि जो यूएनओ है, है ना, यूएनओ है जो यूएनओ की जनरल असेंबली है, इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन है, ठीक है। तो इसके प्रेसिडेंट अभी हैं तुर्की के वोल्कन रोजलार, ठीक है। कौन है, वोल्कन रोजलार हैं, वोल्कन रोजलार, क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नाइन्थ वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपका पूछा गया था कि जो झारखंड है, झारखंड के गवर्नर का नाम क्या है, ठीक है। तो झारखंड के गवर्नर का नाम सबको पता होगा, द्रौपदी मुर्मू जी हैं, ठीक है, द्रौपदी मुर्मू। अच्छा, सीएम तो सबको पता ही होंगे ना, हेमंत सोरेन है यहाँ के। कौन है, हेमंत सोरेन है यहाँ के सीएम। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, टेंथ वाला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। देखो अगला आपका टेंथ नंबर का क्वेश्चन ये रहा, यहाँ पर आपका पूछा गया कि तानसेन का मकबरा कहाँ है, ठीक है। तानसेन का मकबरा पूछ लिया, काफी बढ़िया क्वेश्चन है। तो तानसेन का मकबरा कहाँ पर है, ये है आपका, देखो ये तानसेन का मकबरा है आपका ग्वालियर में, ठीक है। और ग्वालियर कहाँ पर है आपका, ग्वालियर है मध्य प्रदेश में। और आपको पता है ना मध्य प्रदेश में जो ग्वालियर है उसको अभी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाला गया है, है ना, तो ये भी जरूरी है। अगले हो सकता है कि इसलिए आपको ये क्वेश्चन आ गया क्योंकि अभी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ही आपका ऐड किया गया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, एटीएम का फुल फॉर्म पूछा था, है ना। तो देखो एटीएम का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, ऑटोमेटेड टेलर मशीन, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका, ऑटोमेटेड Automated teller machine. All right, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर क्या करनी है, ध्यान में रखनी है। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो ट्वेल्थ वन आपसे यहाँ पर पूछा गया था कि जो यूएनओ है, यूएनओ में कितनी मेंबर कंट्रीज हैं राइट नाउ। तो अभी जो है 193 यूएन मेंबर कंट्रीज हैं जो कि यूएनओ की मेंबर है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लोग यहाँ पे ज़्यादातर ध्यान देते नहीं है हेडक्वार्टर और ये सारी चीज़ें देखते जाते हैं, लेकिन आप अपना फाउंडेशन ईयर भी हमेशा देखा करो, मेंबर कंट्रीज़ कितने क्या हैं ये भी देख के जाया करो। अगले वाला क्वेश्चन देखते हैं। तो कार्बन के एलोट्रोप आपसे पूछे गए, कार्बन का कुछ आपसे एलोट्रोप पूछा गया था। तो कार्बन के ना तीन इंपॉर्टेंट एलोट्रोप होते हैं। पहला तो डायमंड होता है, सबको पता होगा डायमंड है ना। फिर आता है आपका दूसरे नंबर पर ग्रेफाइट, जो कि बहुत ही ज़्यादा भुरभुरा होता है, पेंसिल में होता है ना ग्रेफाइट, वो प्योर नहीं होता, वो बहुत ज़्यादा मिक्सचर से होता है, प्योर होता तो बहुत महंगी पेंसिल बिकेगी। ग्रेफाइट हो गया आपका, डायमंड हो गया। फिर आता है देखो यहाँ पर आपका बकमिंस्टर फुलरीन। क्या आता है? बकमिंस्टर फुलरीन, या फिर कहीं कहीं आपको फुलरीन भी दिखेगा, लेकिन मैं हमेशा बकमिंस्टर फुलरीन क्यों बताता हूँ, क्योंकि ये जो बकमिंस्टर फुलरीन है इसमें कार्बन के 60 एटम होते हैं, इसलिए ये वाला इंपॉर्टेंट होता है। अगले, और इसकी शेप जो है फुटबॉल शेप में होती है, ये क्वेश्चन भी एक बार आया हुआ है रेलवे में। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पर आपका पूछा गया था कि जो खिलाफत मूवमेंट है, क्या है आपका खिलाफत मूवमेंट, इसको लेड किसने किया, ठीक है। तो खिलाफत मूवमेंट भाई पता है जो दो भाई थे, मोहम्मद जिन्ना, मोहम्मद अली, ठीक है, कौन थे भाई? मोहम्मद अली, और जो थे इनके साथ में इनके भाई शौकत अली मौलाना आज़ाद, ठीक है, शौकत अली मौलाना आज़ाद, इन दोनों ने जो है खिलाफत मूवमेंट की अगुवाई की थी। और आपका खिलाफत मूवमेंट हुआ कब था ये पता है क्या? 1919 में हुआ था, 1919 में, इतनी सी बात तो पता होगी। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, फिफ्टींथ नंबर का क्वेश्चन देखो यहाँ पे पूछा गया था आपका फर्स्ट वुमन रेलवे मिनिस्टर, ठीक है, फर्स्ट वुमन, ये वुमन है, ठीक है, रेल मिनिस्टर आपसे यहाँ पर पूछा गया, रेलवे मिनिस्टर बेसिकली, तो ये थी ममता बनर्जी। अटल बिहारी जी वाजपेयी जी की जब सरकार थी तब इनको यहाँ पर रेलवे मिनिस्टर बनाया गया था, और ये लमसम अराउंड 2000 से लेकर के 2004 तक रही हैं रेलवे मिनिस्टर, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, सिक्सटीन्थ वन देखो यहाँ पर आपसे पूछा गया कि कॉफ़ी का प्रोड्यूसर कौन है सबसे बड़ा, कॉफ़ी का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, कॉफ़ी का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर। अब यहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज बनती हैं कि एक तो अगर इंडिया के अंदर स्टेट पूछा जाए या फिर आपका फिर वर्ल्ड में पूछा जाए। वर्ल्ड में पूछा जाए तो ब्राज़ील हो जाएगा, ठीक है। अगर स्टेट पूछ लिया जाए तो स्टेट में इंडिया का आ जाता है कर्नाटका, ठीक है। कर्नाटका में कॉफ़ी की सबसे ज़्यादा पैदावार होती है इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सेवनटीन्थ वन क्वेश्चन देखेंगे हम। आ, देखो यहाँ पर आपका क्या आया था, ब्रह्म समाज के फाउंडर पूछ लिया गया कि भाई ब्रह्म समाज के फाउंडर कौन है। तो ब्रह्म समाज के फाउंडर सबको पता होगा राजा राम मोहन रॉय हैं, ठीक है, राम मोहन रॉय, राजा राम मोहन रॉय। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, एटीन्थ नंबर का क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपका पूछा गया जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है इसमें फर्स्ट रैंक किसकी है, क्वेश्चन रिपीटेड है, शिफ्ट टू में आया था पहले दिन की, ठीक है। तो ये फर्स्ट इसमें नंबर है नॉर्वे का, ठीक है। और अगर पूछ लिया जाए इंडिया की रैंक कौन सी है, ठीक है, क्या पूछा जाए इंडिया की रैंक कौन सी है, तो इंडिया की रैंक है यहाँ पर आपकी 131 आउट ऑफ 189, ठीक है। टोटल यानी कि 189 लोगों ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था। नाइनटीन्थ क्वेश्चन पे आते हैं, ये आपसे पूछा गया था यहाँ पे कि जो 2019 में जीडीपी रैंक थी इंडिया की पूरे वर्ल्ड में वो कितनी थी, तो जीडीपी में इंडिया शायद सेवन्थ नंबर पे रहा था। एक बार इसको क्रॉस वेरीफाई भी कर लेना आप लोग, मैं ज़्यादा इसमें श्योर हूँ नहीं, ठीक है, तो एक बार इसको क्रॉस वेरीफाई करें। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आता हूँ, इसमें पूछा गया था world book and copyright day आपका कब मनाया जाता है, world book and copyright day, copyright day कब मनाया जाता है, तो world book and copyright day मनाया जाता है आपका ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल को एवरी ईयर, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन देखो, आ, थोड़ा सा नीचे आएंगे, देखो ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका पूछा गया वो रिलेटेड था किससे, रॉलेट एक्ट से। किससे था, रॉलेट एक्ट जो है ये आपका कब आया, बेटा सेकंड देखो, रॉलेट एक्ट जो है वो आपका कब आया, तो रॉलेट एक्ट आया था कौन से ईयर में, फटाफट से बताओ, अगर आप लोगों को पता है तो नीचे कमेंट करो, चलो इसका आंसर कमेंट कर देना, बट छोड़ो यार बता देता हूँ, 1919 में आया। इसके अलावा इसमें क्या था, तो इसमें यह था कि भाई जो भी आपकी सुनवाई नहीं होगी कोर्ट में, सीधा जाके इनको क्या किया जाएगा, पनिशमेंट, विदाउट ट्रायल पनिशमेंट जो है इसका सबसे बड़ा एक तरीके से अगर हम बोलें काला, मतलब इसे ना काला एक्ट भी बोला जाता है, ब्लैक एक्ट भी बोला जाता है, ठीक है। तो विदाउट ट्रायल इसमें क्या दिया जा रही थी, पनिशमेंट दी जा रही थी, कोर्ट के सामने नहीं ले जाएंगे, सीधा पनिशमेंट देंगे, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ट्वेंटी सेकंड क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया था। <coughs> देखो <coughs> सॉरी, ट्वेंटी सेकंड क्वेश्चन आपका पूछा गया था ओजोन लेयर से रिलेटेड, ठीक है। ओजोन लेयर के बारे में एक क्वेश्चन था यहाँ पर आपका, कौन सा, ओजोन लेयर, ठीक है। तो ओजोन लेयर के बारे में जो भी क्वेश्चन रहा हो, मेन बात यही है कि ओजोन का फॉर्मूला ओ थ्री होता है, कहाँ पर पाई जाती है, स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। अगर ओजोन की कमी हो जाए, देखो ओजोन का क्या हो जाए, कहीं कमी हो जाए, ऐसा नहीं होता कि ओजोन में छेद हो गया, तो ओजोन की जहाँ कमी होती है उसको ही हम बोल बोल देते हैं क्या, ओजोन डिप्लीशन बोल देते हैं वहाँ का, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। ओजोन की लेयर चली जाएगी तो क्या आएंगी, यूवी रेज आएंगी, यूवी रेज आएंगी तो आपकी जो स्किन है वो खराब हो जाएगी। इस तरीके के पॉइंट्स आप जो भी आपका ऑप्शन में रहा हो वो उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये तो कुछ क्वेश्चंस है जो कि आज के मेरे पास हैं। बाकी एक्चुअली जो दो तीन क्वेश्चन और क्वेश्चन है ना वो थोड़े रिपीटेड ही हैं जो मैंने करा दिया, रिपीटेड क्वेश्चन बार बार कराने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये तो क्वेश्चंस हो गए। आपको अगर बात करी जाए पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी, तो ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम पे जाके सर्च करना PANACEA फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, जो कि हमारे चैनल का नाम है, वहां पर आपको सेम लोगों से मिल जाएगा चैनल, उसको ज्वाइन करना, पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। और पीडीएफ आपको आज इवनिंग तक मिलेगी, ये नहीं कि जाके तुरंत हल्ला काट दो वहाँ पे कि पीडीएफ नहीं है, पीडीएफ नहीं है, ठीक है।
तो ये बात है और वहाँ पर आप अपने डाउट्स भी पूछ सकते हो, सारी की सारी चीज़ें। और रात को टेन पी एम को आपका एक सेशन, टेन पी एम या फिर टेन पी एम के बाद कभी भी आपका एक सेशन आ सकता है जिसमें कि आपको शिफ्ट वन में जितने क्वेश्चंस होंगे और around thirty five, thirty five question, thirty five से ऊपर या फिर थर्टी फाइव के अराउंड ही क्वेश्चंस मिल जाते हैं डेली शिफ्ट वन के। तो ये क्वेश्चंस करा दूंगा आपको, शिफ्ट वन प्लस टू के भी करा दूंगा जितने भी मिलते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें, आई होप कि आपको सेशन पसंद आया होगा। Thank you so much, God bless you all, take care, bye bye and all the best.